समकालीन विश्व राजनीति में आज हम अमेरिका के वर्चस्व के दौर में एक नया प्रकरण operation infinite reach का अध्ययन करेंगे। हम जानते हैं कि शीत युद्ध के बाद अमेरिका विश्व में एकमात्र महाशक्ति के रूप में बच गया था, अर्थात विश्व एक ध्रुवी बन गया था। इसी दौर में हमने प्रथम खाड़ी युद्ध देखा और उसके बाद जब अमेरिका में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव हुए तो अमेरिका के राष्ट्रपति पद के लिए बिल क्लिंटन को विजय प्राप्त हुई। हम जानते हैं कि अमेरिका में राष्ट्रपति के लिए जब चुनाव होते हैं तो वे हर चार साल में होते हैं। इसी दौरान उन्नीस में जो चुनाव हुए, उनमें बिल क्लिंटन विजय हुए। पुनः उन्नीस सौ छियानवे में जब चुनाव हुए, बिल क्लिंटन पुनः वहाँ के राष्ट्रपति बने। यानी कि कोई भी व्यक्ति जो अमेरिका का राष्ट्रपति बनता है, वह अधिकतम चार वर्ष के लिए बनता है और वह अधिकतम दो बार वहाँ का राष्ट्रपति बन सकता है। जब हमने बिल क्लिंटन के राष्ट्रपति पद का दौर देखा तो हमने पाया कि विदेश नीति के मामले में बिल क्लिंटन ने सैन्य शक्ति और सुरक्षा जैसे कठोर राजनीति के स्थान पर नरम मुद्दों जैसे कि लोकतंत्र को बढ़ावा, जलवायु परिवर्तन तथा विश्व व्यापार पर अधिक ध्यान दिया गया। लेकिन इसका कहीं भी यह अर्थ नहीं है कि इस दौर में अमेरिका की सैन्य शक्ति कमज़ोर हो गई, या हम ये कहें कि इस दौर में अमेरिका वैसा नहीं रहा जैसा वह पूर्व के वर्षों में था। अमेरिका की सैन्य शक्ति में कोई भी कमी नहीं थी, लेकिन हाँ, विदेश नीति में कुछ अन्य मुद्दों को वह महत्व देने लग गया था। इसी दौरान वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में जब युगोस्लाविया ने अपने प्रांत कोसोवो में अल्बेनियाई लोगों के आंदोलन को कुचलने की कोशिश की, यानी कि युगोस्लाविया ने अपने ही नागरिकों को कुचलने के लिए सैन्य कार्रवाई की, तो यह अमेरिका को सही नहीं लगी। अमेरिका ने नाटो के सदस्यों के साथ सलाह मशवरा कर अपने नेतृत्व में दो माह तक युगोस्लाविया में बमबारी की। अंततः अमेरिका की जीत हुई और कोसोवो प्रांत पर नाटो की सेना का नियंत्रण हो गया, जिससे यह स्पष्ट होता है कि अमेरिका विश्व को अभी भी यह दिखाने में सक्षम है कि वह किसी भी देश में होने वाली घटना पर अपना हस्तक्षेप कर सकता है और सैन्य शक्ति के मामले में वह किसी से कम नहीं है।
वह नहीं चाहता है कि विश्व की कोई भी ताकत उससे ज़्यादा ताकत पर बने। क्लिंटन के दौर में दूसरी सबसे बड़ी घटना उन्नीस सौ निन्यानवे में ही घटी, जब उसके दो अमेरिकी दूतावासों पर इस्लामी आतंकवादी संगठन अलकायदा ने हमला किया। इस घटना के जवाब में राष्ट्रपति क्लिंटन ने operation infinite reach चलाया, जिसमें संयुक्त राष्ट्र संघ से भी अनुमति नहीं ली गई। इस अभियान में उसने सूडान और अफ़गानिस्तान के आतंकवादी संगठनों पर कई बार क्रूज मिसाइलों से भी हमला किया। इन हमलों में जहाँ अमेरिका ने आतंकवादी संगठनों को निशाना बनाया, वहीं उसने कई नागरिक ठिकानों पर भी निशाना दागा, जिससे विश्व पटल पर उसने यह संदेश देने की कोशिश की कि अमेरिका को नुकसान पहुँचाने वाला कोई भी संगठन या कोई भी समाज उसके विरोध के आगे टिक नहीं पाएगा। उपरोक्त प्रकरण में हम देखते हैं कि किसी भी छोटी घटना के द्वारा यदि अमेरिका को नुकसान पहुँचता है तो वह उसका जवाब देने में हमेशा तत्पर दिखाई देता है। यह कहीं ना कहीं अमेरिका के सैन्य वर्चस्व को दर्शाता है। इस प्रकरण के अभ्यास प्रश्न निम्नलिखित हैं। पहला प्रश्न है, सन उन्नीस सौ बयानवे से 2000 तक अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? हम उपरोक्त प्रकरण में यह चर्चा कर चुके हैं कि वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में जब प्रथम खाड़ी युद्ध के बाद अमेरिका में चुनाव हुए तो बिल क्लिंटन को वहाँ पर विजय प्राप्त हुई। वह वर्ष उन्नीस सौ बयानवे से वर्ष उन्नीस सौ छियानवे तक, पुनः वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से 2000 तक अमेरिका के राष्ट्रपति बने। दूसरा प्रश्न है, क्लिंटन ने अपनी विदेश नीति में किन मुद्दों पर अधिक ध्यान दिया? हमने देखा, क्लिंटन ने अपनी विदेश नीति में सुरक्षा मुद्दों को छोड़कर घरेलू मुद्दे, जिनमें जलवायु परिवर्तन, यानी नरम मुद्दे, जिनमें जलवायु परिवर्तन, विश्व व्यापार और लोकतंत्र को बढ़ावा देने जैसे मुद्दों को उठाया। तीसरा प्रश्न, अमेरिका ने वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में युगोस्लाविया पर दो माह तक बमबारी क्यों की? हम जानते हैं कि युगोस्लाविया ने अपने प्रांत कोसोवो के अल्बेनियाई लोगों के विरोध को कुचलने की कोशिश की और वहाँ पर सैन्य कार्रवाई की, जो कि अमेरिका को पसंद नहीं आई। इसके जवाब में उसने नाटो की मदद ली और वहाँ पर अपना नियंत्रण स्थापित किया। चौथा प्रश्न, आतंकवादी संगठन अलकायदा ने अमेरिका के किन दूतावासों पर बमबारी की? वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में आतंकवादी संगठन अलकायदा ने अमेरिका के नैरोबी यानी कि कीनिया और दार सलाम, तंजानिया के दूतावासों पर बमबारी की। पांचवा और अंतिम प्रश्न है, operation infinite reach कब और क्यों चलाया गया था और इसके क्या परिणाम निकले? हम जानते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में जब अल अलकायदा ने, जो कि एक आतंकवादी संगठन है, अमेरिका के दूतावासों पर हमला किया तो इसके परिणाम स्वरूप अमेरिका ने इन दोनों ही संगठनों से बदला लेने के लिए operation infinite reach चलाया और उसे काफ़ी हद तक उसमें कामयाबी मिली। इस इनफाइनाइट रीच के ऑपरेशन में अमेरिका ने जहाँ आतंकवादी संगठनों पर जमकर हमला किया, वहीं सैन्य नागरिक ठिकानों पर भी हमला किया और काफ़ी नागरिकों को इसमें नुकसान पहुँचा, जिससे यह स्पष्ट होता है कि अमेरिका ने विश्व को पुनः एक बार दिखाया कि वह अभी भी सैन्य रूप में शक्तिशाली है और उसके बराबर सैन्य रूप से सक्षम विश्व का कोई भी देश नहीं है। आज के प्रकरण में इतना ही। धन्यवाद।